UCC पर पीएम मोदी का सबसे बड़ा बयान।
तीन तलाक के पक्ष में बातें करते हैं, ये वोट बैंक भूखे लोग मुस्लिम बेटियों के साथ बहुत बड़ा अन्याय कर रहे हैं।
देश में नहीं चलेगी दोहरी व्यवस्था।
तीन तलाक से जो नुकसान होता है ना, वो सिर्फ बेटियों को होता है ऐसा नहीं है।
मुसलमानों पर पीएम मोदी की दो टूक।
इसका इस्लाम से संबंध होता तो दुनिया का कोई मुस्लिम देश तीन तलाक खत्म नहीं करता।
पीएम मोदी ने चल दिया मास्टर स्ट्रोक। नमस्कार, NMF News देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं naved। यूनिफॉर्म सिविल कोड पर पीएम मोदी ने अब तक का सबसे बड़ा बयान दे दिया है। मध्य प्रदेश पहुंचे पीएम मोदी ने UCC पर बड़ा बयान देकर सरकार की मंशा और UCC पर सरकार की तैयारी के संकेत भी दे दिए हैं। संकेत ये कि आम चुनाव के पहले मोदी सरकार UCC लाने का मास्टर स्ट्रोक चल सकती है। पीएम मोदी ने दो टूक कहा कि एक घर में दो कानून कैसे चल सकते हैं। प्रधानमंत्री ने कहा कि देश दोहरी व्यवस्था से नहीं चल सकता। उन्होंने कहा कि कुछ लोग समान नागरिक संहिता के नाम पर मुसलमानों को भड़काने का प्रयास कर रहे हैं। पीएम मोदी ने अपने बयान में कहा कि तीन तलाक की वकालत करने वाले मुस्लिम बेटियों के साथ अन्याय कर रहे हैं। उन्होंने साफ-साफ कहा कि तीन तलाक सिर्फ महिलाओं के लिए अभिशाप नहीं है, इससे पूरा परिवार तबाह हो जाता है।
हमें थोड़ा अध्ययन करना चाहिए। मुझे लगता है कि जो भी तीन तलाक के पक्ष में बातें करते हैं, तीन तलाक की वकालत करते हैं, ये वोट बैंक भूखे लोग मुस्लिम बेटियों के साथ बहुत बड़ा अन्याय कर रहे हैं। अच्छा, कुछ लोगों को लगता है कि भाई ये तीन तलाक से तो सिर्फ महिलाओं की बात हो रही है। तीन तलाक से जो नुकसान होता है ना, वो सिर्फ बेटियों को होता है ऐसा नहीं है, उसका दायरा उससे भी बड़ा है। आप सोचिए, बहुत ही अरमानों के साथ बेटी को शादी कर करके ससुराल भेजा हो और आठ दस साल के बाद तीन तलाक कह करके उसको कोई निकाल दे तो उस माँ बाप का क्या होगा जिसके घर में बेटी वापिस आती है। उस भाई का क्या होगा? वो भाई, पिता सब उस बेटी की चिंता में इतने दुखी हो जाते हैं, इसलिए तीन तलाक से सिर्फ बेटियों को ही अन्याय होता है इतना नहीं, पूरे परिवार तबाह हो जाते हैं, माता पिता भाई सब दुखी हो जाते हैं।
तीन तलाक पर मुस्लिम ठेकेदारों को आड़े हाथों लेते हुए पीएम मोदी ने मुस्लिम देशों का हवाला दिया। उन्होंने कहा, तीन तलाक इस्लाम के लिए जरूरी अंग होता तो मुस्लिम देशों ने इसे क्यों हटा दिया? हमारे देश में तीन तलाक का फंदा मुस्लिम बेटियों पर लगाकर कुछ लोग जो ठेकेदार हैं वो बार-बार रोते हैं और तीन तलाक का समर्थन करते हैं।
और देखिए, दुनिया के अनेक मुस्लिम बाहुल्य देश, इसका इस्लाम से संबंध होता तो दुनिया का कोई मुस्लिम देश तीन तलाक खत्म नहीं करता। मुस्लिम बाहुल्य देश जहां पूरी तरह इस्लाम राज्य है, वहां भी तीन तलाक बंद कर दिया है। मैं परसों इजिप्ट में था, मिस्र में था। मिस्र में, इजिप्ट में 90% से ज्यादा सुन्नी मुसलमान समाज है और इजिप्ट में आज से 80-90 साल पहले तीन तलाक की प्रथा को समाप्त कर दिया, हमसे 90 साल पहले। अगर तीन तलाक इस्लाम का जरूरी अंग है तो पाकिस्तान में क्यों नहीं होता भाई? अगर तीन तलाक इस्लाम का जरूरी अंग है तो इंडोनेशिया में क्यों नहीं होता? अगर तीन तलाक इस्लाम का जरूरी अंग है तो कतर, जॉर्डन, सीरिया, बांग्लादेश, ये तो सारे मुस्लिम बस्ती वाले देश हैं, वहां पर उनको बंद क्यों कर दिया? मैं समझता हूं कि मुसलमान बेटियों पर तीन तलाक का फंदा लटका कर कुछ लोग उन पर हमेशा अत्याचार करने की खुली खु, खुली छूट चाहते हैं। यही लोग तीन तलाक का समर्थन भी करते हैं।
पीएम मोदी ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने बार-बार कहा कि समान नागरिकता संहिता बनाओ। पीएम मोदी ने मुसलमानों को कहा कि उन्हें समझना होगा कि कौन से दल उन्हें भड़काने का काम कर रहे हैं, उन्हें उनकी पहचान करनी होगी। पीएम मोदी ने कहा कि मुस्लिमों के साथ वोट बैंक की राजनीति हो रही है, संविधान में भी नागरिकों के समान अधिकार की बात कही हुई है। उन्होंने मुस्लिमों की बात करने वाली पार्टियों को लताड़ते हुए कहा कि ये वोट बैंक के भूखे लोग बताएंगे कि आज भी मुस्लिम इतने पिछड़े क्यों हैं।
और मैं जानता हूं कि इसलिए ही मेरी मुस्लिम बहनें, बेटियां, मैं जब भी जहां जाता हूं वो भाजपा के साथ खड़ी रहती है, मोदी के साथ खड़ी रहती है।
साथियों, भारत के मुसलमान भाई बहनों को भी ये समझना होगा कि कौन से राजनीतिक दल उन्हें भड़का करके उनका फायदा लेने के लिए उनको बर्बाद कर रहे हैं। आजकल हम देख रहे हैं कि यूनिफॉर्म सिविल कोड के नाम पर ऐसे लोगों को भड़काने का काम हो रहा है। आप मुझे बताइए, एक घर में परिवार के एक सदस्य के लिए एक कानून हो, परिवार के दूसरे सदस्य के लिए दूसरा कानून हो, तो क्या वो घर चल पाएगा क्या? कभी भी चल पाएगा क्या? फिर ऐसी दोहरी व्यवस्था से देश कैसे चल पाएगा? हमें याद रखना है कि भारत के संविधान में भी नागरिकों के समान अधिकार की बात कही गई है। साथियों, ये लोग हम पर आरोप लगाते हैं, लेकिन सच ये है कि यही लोग मुसलमान मुसलमान करते हैं। अगर ये मुसलमानों के सही मायने में हितैषी होते तो अधिकांश परिवार मेरे मुस्लिम भाई बहन शिक्षा में पीछे न रहते, रोजगार में पीछे न रहते, मुसीबत की जिंदगी जीने के लिए मजबूत नहीं रहते। और सुप्रीम कोर्ट ने बार बार कहा है, सुप्रीम कोर्ट डंडा मारती है, कह रही है कॉमन सिविल कोड लाओ, लेकिन ये वोट बैंक के भूखे लोग।
पीएम मोदी सिर्फ UCC पर ही नहीं रुके, उन्होंने पसमांदा मुसलमानों पर भी भेदभाव का जिक्र किया।
तो मैं आपको एक और बात बताना चाहता हूं, अगर आप हमारे मुसलमान भाई बहनों की तरफ देखोगे, और मैं देखता हूं कि जो हमारे पसमंदा मुसलमान भाई बहन है, ये वोट बैंक की राजनीति करने वालों ने हमारे जो पसमंदा मुसलमान भाई बहन हैं, उनका तो जीना भी मुश्किल करके रखा हुआ है। वो तो तबाह हो गए, उनको कोई फायदा नहीं मिला है। वे कष्ट में गुजारा करते हैं, उनकी आवाज सुनने के लिए कोई तैयार नहीं है। उनके ही धर्म के एक वर्ग ने पसमंदा मुसलमानों का इतना शोषण किया है, लेकिन इसको ऊपर कभी देश में चर्चा नहीं हुई। जो पसमंदा मुसलमान है उन्हें आज भी बराबरी का हक नहीं मिलता, उन्हें नीचा और अछूत समझा जाता है। इसी समाज में, मैं मुसलमान समाज की बात कर रहा हूं, मुसलमान भाइयों में जो हमारे पसमंदा भाई बहन हैं, जो पिछड़े हुए हैं, मैं उनकी बात करता हूं। पसमंदा मुसलमान मोची होते हैं, भिस्ती होते हैं, जोगी होते हैं, लाल बेंगी होते हैं, भटियारा होते हैं, मिरासी होते हैं, डफाली होते हैं, मुकेरी होते हैं, मदारी होते हैं, जुलाहा होते हैं, लंबाई होते हैं, बेदा होते हैं, बामणिया भी होते हैं, छिया होते हैं, लहरी होते हैं, हलदर होते हैं, सिकदर होते हैं, कितनी ही जातियां। ये सब इतने पिछड़े रहे हैं, इनके साथ इतना भेदभाव हुआ है। भाइयों बहनों, इस भेदभाव का नुकसान उनकी कई पीढ़ियों को भुगतना पड़ा, लेकिन भाजपा देश के हर नागरिक के लिए सबका साथ सबका विकास की भावना से काम कर रही है।